अनुरोद करूँगा कि वो आए और अपना हमें सम्होधित करें अरे रिश्ट्न इसकौन के चैर्मेन पुज्यकोपालत श्रमाराज जी मंत्री मंदन के मेरे साथी स्थिमाहिश शर्मा जी समस्थ में मेरी सहियोगी स्रिमती मिनाक्षि लेखी जी इसकौन के अन्य महत्वपूर्ण सदर्शका और यहाँ अपस दिवियों और सज्जनों मुझे बताया गया है कि इस कारकम में अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, हंगेरी समेत कई देशों से लोग पहुंचे है आप सभी का भी बहुत-बहुत अविव्यादन साथियों आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है झाली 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 हरे कृष्णा हरे कृष्णा आज का दिवस इसले महत्वपून है कि आज शुबह ही मैंने गांदी शांती पुरस्कावों के कारकम में हिस्सा लिया और अभी मुझे दिव्यतम ग्रंद गीता के भव्यतम रूप के रास को समर्पित करने का आउसर मिल रहा है यह अउसर मेरे लिए और भी खास है क्योंकि मैं उस जगह खड़ा हूँ जहां करीब दो दस्क पहले अटल विहरी वाजपाई जने इस मंदिर परिश्द का सेला नियास के रहा है साथियों दुनिया की भव्यतम सिमत भगवत गिता तीन मिटर लंबी और आट सो किलो की है यह सिर्फ अपने आकार की वज़े से ही खास नहीं है वास्तों में सदियों तक दुनिया को दिये गए महान भारतिय ज्ञान का प्रतीक बन करके एक प्रतीक चिन बन करके रहने वाली है इस गीता को बनाने में इस कौन से जुड़े आप सभीज ने अपना पूरा सामर्त और रचनात वक्ता लगाई है ये गीता भगवान सिक्ष्ण और स्वामी प्रुववात के सुरत धारूं की भक्ति और समर्पन का प्रतीक है इस सरानिय प्रयास के लिए आप सभी बधाई के पात्र है इस से भारत के पुरातन और दिव्य ज्यान की प्रंपरा की तरफ विश्वकी रूची और अधिक बढ़ेगी साथि और भगवत गिता को सामानिय से सामानिय मानवी तक पहुचाने के अनेक प्रयास अब तक हो चुके हैं सबसे छोटी गिता से लेकर सबसे बड़ी गिता तक इस दिव्य ज्यान को सरल और सुलब कराने के लिए निरंतर कोशिश हुई है देश विदेश की अनेक भाषाओं में भगवत गीता का अनुवाध हो चुका है साथियों लोकमानिय बालगंगातर तिलक जी ने तो जेल में रहकर के गीता रहश्य लिखा है इसमें लोकमानिय धिलक ने भगवान स्री कर्ष्ण के निश्काम कर्योग की बहुती सरल व्यक्षा किया है उन्होंने लिखा है कि गीता के संदेश का प्रभाव केवल दार्षनी क्या विद्वानों की चर्चा तक सिमित नहीं है बरकि आचार विचार के खेतर में भी वो सदेव जीता जाकता पतीत होता है लोकमानिय धिलक ने मराथी में गीता के ग्यान को सामान निमानिय तक पहुँचाया और गुजराती में भी इसका अनुवात कराया इसी गुजराती अनुवात को राष्ट पिता महत्मा गांदी ने जेल में पढ़ा और इससे गांदी जी को बगवत गिता अकॉर्डिंग टू गांदी को लिखने में बहुत अधिक मदद मिली इस रचना के माध्यम से गांदी जी ने गीता का एक और पक्ष दुनिया के सामने रखा गांदी जी की ये पुस्तक मैंने अमेरिका के पुर्व राष्पती सिमान ब़राक उभामा जी को भी उभार के रुप में दी थी सात्या सिमत भगवत दिता भारत का दुनिया को सबसे प्रेरख उपहार है गीता पुरे विश्व की दरोहर है गीता हजारों साल से प्रासंगीख है विश्व के नेताओं से लेकर सामान ये मानवी तक सभी को गीता ने लोग हित में कर्म करने का मार्ग दिखाया है भारत के करीब करीब हर घर में तो किसी न किसी रूप में भगवत गीता विराजमगन है ही दुनिया भर के अनेक महान विभुतियां भी इसकी दिव्यता से अच्छोती नहीं रह पाई ग्यान से लेकर विज्ञान तक हर खेत्र के अनेक लोगों की प्रिणा कुरुक खेत्र के मैदान पर कही गई ये अमरवानी है साथियों मशूर जर्मन फिलोशफर शौपन हावर ने लिखा था गीता और उपनिशत्य अध्यन से अधिक हितकर संपूर विश्व में कोई अध्यन नहीं है जिसने मेरे जीवन को शांती से परिचित कराया और मेरी मृत्य को भी अनन्त शांती का भरोसा दिया ये बाते उन्होंने उस दोर में कही जब हमारा देश गुलामी की बेडियों में जकड़ा हुआ था हमारी संस्कृति हमारी परंपरा को भी कुछलने के अनेक प्रयास की जा रहे थे भारतिय दर्शन को नीचा दिखाने के बरपूर प्रयास चल रहे थे साथिय दुनिया को भारत के इस पुरातन ग्यान से पवित्रता से परिचीत कराने एकाए एक बना प्रयास मंच पर विराजमान बिप्रितियों ने किया है और मैरे सामने मौझूद अनेक विद्वानों और भक्तों ने भी किया है स्रिल्व भक्ति वेदान स्वामी प्रभभपाई जी ने तो खुद को भगवद गीता के लिए समर्पित कर दिया रहा जिस प्रकार गांधी जी के लिए गीता और सत्यागर जीवन का अहम हिस्सा रहा है उसी तरह स्वामी जी के लिए भी मानवता की सेवा के ये दो मार्ग हमेशा प्रियर रहे यही कारण है कि उन्होंने पहले गांधी जी के नेत्रुतों में भारत छोड़ो आंदोलन में हिसा भी लिया था और देश के आजाद होने के बाद वो मानों मुक्ति की अलब जगाने दे दुनिया के ब्रहमर पर निकल गए अपनी मजबुती चासत्ती से हर प्रकार की चुनोतियों का सामना करते हुए उन्होंने इस कौन जैसा एक अब्यान छेड़ा जो आज भगवान से कृष्ट के दिखाए मार से दुनिया को परिचीत कराने में जुटा हुआ है सात्यों गीता धर्म गरंथ तो है पर ये जीवन गरंथ भी है हम किसी भी देश के हो किसी भी पंथ के मानने वाले हो पर हर दिन समस्याएं घेरती रहती है हम जब भी वीर अरजून की तरह आनिर्णे के दोराये पर खड़े होते हैं तो स्रीमत भगवत की ताह में सेवा और समर्पन के रास्ते इन समस्याओं के हल दिखाती है अगर आप एक विद्यार्ती है और अमिर्णे की स्थिती में है आप किसी देश के राष्टा देख्षे है या फिर मोक्ष की कामना रखने वाले आप योगी है आपको अपने हर प्रश्ण का उत्तर स्रीमत भगवत गीता में मिल जाएगा मैं तो मानता हूँ कि गीता मानव जीवन के सबसे बड़ी मेन्यूल भूख है जीवन की हर समस्या का हल गीता में कहीं न कहीं मिल जाता है अब प्रभू ने तो स्पष्ट कहा है परित्रानाय साधुनाम बिनासाय चदुस्कृताम धर्म संस्तापना अरफ है संभवामी युगे युगे मतलब दुस्तों से मानो ताके दुश्मनों से धर्ती को बचाने के लिए प्रभू की शक्ती हमारे साथ हमेशा रहती है यही संदेश हम पूरी प्रामानित्ता के साथ दुस्त आत्माओं असुरों को देने का प्रयास कर रहे है भाई और मैंनो प्रभू जब कहते है कि क्यों वह व्यर्थ चिन्ता करते हो किसे व्यर्थ डरते हो कौन तुमें मार सकता है तुम क्या लेकर आये थे और क्या लेकर के जाओगे तो अपने आप में खुद को जन सेवा और राष्ट सेवा के लिए समर्पित होने की पेरणा अपने आप मिल जाती है साथियों हमने प्रयास किया है कि सरकार के हर फैसले हर नीति के मूल में न्याय हो समभाव हो समता का सार हो सबका साथ सबका विकास का मंत्र इसी भावना का परणाम है और हमारी हर योजना हर निणे इसी भाव को परिलिक्षित भी करते हैं चाहे वो ब्रस्त आच्रण के विरूत उठाये गए कदम हो या फिर गरीब कल्यान से जुड़े हमारे ये निरंतर कारिये ये हमारे निरंतर प्रयास रहा है कि अपने प्राय के चकर से राजनीति को बहार निकाला जाए साथियों हमारी सरकार का हमेशा से ये द्रडविश्वात रहा है कि भारतिय संस्कृति, भारतिय मुल, भारतिय परंपरा में दुनिया की अनेक समस्याओं का समाधान है खिंसा हो, परिवारों के संकट हो, परियावरन से जुड़ी समस्याओं हो, ऐसी हर चुनवती, जिससे दुनिया जूज रही है, उसका समाधान भारतिय दर्शन में है योग और आयुरुवेद की मुहिम को विश्व भर में पहचान और उसमें जुटे आप जैसे सहुस्तान और देश के अनेक संतों की तपश्या को हमारी सरकार ने बुलंद आवाद दी है, जिसके प्रणाव सरूप आज हेल्थ और वेलनेस के लिए विश्व तेजी से योग और आयुरुवेद की तरफ आकरशित हो रहा है साथियों मेरा ये भी मानना है कि योग आयुरुवेद से लेकर के हमारे प्राचिन ज्ञान और विज्ञान से अभी दुनिया का सही माइने में परिचे होना काफी बाकी है हमारा सर्वश्यष अभी दुनिया के सामने आना बाकी है मेरा आप सभी से हमारे पुरातन ज्ञान विज्ञान से जुड़े तमाम कर्मयोगियों से यागर रहेगा कि वो अपने प्रयासों को और गती दे और नई पीडी को भी रिसर्च से जोड़े सरकार आपकी मदद के लिए हमेशा तयार है एक बार फिर इस कौन से जुड़े हर भक को हर भारतवासी को मानवता में विश्वास रखने वाले दुनिया के हर व्यक्ति को इस दिव्यब भगवत गीता के लिए मेरी तर्व से बहुत बहुत बढ़ाई आपने मुझे यहां आमत्रित किया इस पवित्र आउसर का भागीदार बनाया इसके लिए मैं आप सब का बहुत बहुत आभारी हूँ बहुत बहुत धन्यवाद Hare Krishna